स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे चैनल S2T में आज के शो साइंस थर्जडे में हम बात करेंगे बायो गैस पाउर प्लांट के बारे में तो आइए जानते हैं तो बायो बायस के बारे में आपको यह समझने होगा जब भी अनरोबिक डाइजेशन होता है मतलब कोई भी चीज तरता है लेकिन अगर वहाँ अक्षीजन नहीं है मतलब आपसीजन को आप सील कर दिया या मालीय जमीन में दाब दी है या कुछ भी कर दिया बहुत सारे चीज छोड़ देता है तो यह ऐसा ही हो रहा है बस अगर आप oxygen हटा दे रहे हैं तो output जो है मतलब जो छोड़ रहा है सांस जो वह microorganism बहार छोड़ रहा है वह methane छोड़ने लगता है तो इसलिए कभी भी कोई आपको और सबसेक्षें अगराव ऑटलाएं अपने सहार को चलाने की कोशिश करते हैं तो यह विश्क भी कोशिजई हो दूसरा अगर यह समझे है कि अगर आप ऊर्जा बनाते यह उप अपने सहर को चलाने की कोशिश करते हैं तो इससे कार्बन डियोकसाइड आप एड्डिंग कर रहे हो आप जब जला रहे हो मीठेन को तो उससे जो कार्बन डियोकसाइड छुट रहा है वो दोवारा और्गैनिक मेटीरियल एब्सॉर्ब कर लेगा यह एकदम सीधा सीधा बायो मास पाव जासा है जिस पर मैंने वीडियो बना चुका हूं तो आपको कुछ सोचना नहीं है आपको इसको जलाने से कोई नुकसान नहीं होने वाला पर्यावरण को और इसका सोर्स तो आपको पता ही गए लोग गए माता तो है ही हमारी तो हमारे इतना इंट्रेस्ट क्यों है इसके सबसे पहले यह समझे यह हम लोग 1980 से कर रहे है मतलब उससे भी पहले से किया जा रहा है मतलब यह काफी टेस्टेड आसान सरल चीज है मतलब कोई होस्यारी नहीं करना है कोई PhD नहीं चाहिए कोई silicon technology नहीं चाहिए एकदम simple सरल चीज है एकदम कुछ सुच नहीं एकदम सीध और सरल चीज है और इससे जो कचरा निकलता है वो फर्ट गलाइजर होता है मतलब उसको लिटरली आप खेत में डा सकते उससे आपकी उपर जाएगी तो यह सब तो ठीक है इसका दूसरा एक फादा होता है जो कि किसी इंजीनियर के लिए काफी अची बात है कि जैसे अगर जैसे पूछेगा कि यहां को एक पावर प्लांट बनाना है भूलिए ठीक है कितना बड़ा बनाना बूलिए आप दो किलो वट में अपना घर में रखना चाहता है जो नहीं बनेगा उतना क्योंकि दो किलो वट में बहुत जादा माईलेज खराब देगा मतलब आपको 10 हाँ आप बात करेगा हाँ बड़ा बनाने पर इफिशेंट रहा हो जाता है तो एसी केस में बाइयो गैस के साथ एसा प्राइब नहीं है आप बड़ा से बड़ा बना से जो कई मेगावाट दे और चोटा चोड़ा बना से जो एक-डो किलो वाट तो इसके मामने मापको कोई करता है तो यह समझें चोटा से चोटा बनाया जासता बड़े से बड़ा बनाया सकता है सीधा है आसान और इसे जो कचरा निकलता है वह फर्टिलाइजर है जैसे कि बायो मास पार प्लांट में जलाएंगे तो आपको सिर्फ राख निकलेगी अधरेंड में मतलब राक से ही जैसे कि बहुत चोटे जीवित चीज होती है वह जब भी कुछ करती है जैसे कि माल यह आप एलजी तो सुनते ही होंगे यह सब कुछ भी करता है तो उसका आउटपुट निकलता ही है तो आउक्सिजन लाक इंवालमेंट में खासतर कि माइक्रोगियल लाइफ स्टार्ट कर जाता है हाइड्रोकारबन से काफी ओर्गानिक चीज मनें तो आप समझे आउटपुट में यह लोग सीरे हाइड्रोकारबन देने लगते जो कि मीठेन के फॉन में निकलता है तो आपको कुछ समझना नहीं है इसके बारे मां बस इसमें आप सडा रहो लेकिन ओक्सिजन से जरूरी है मतलब जितना यह वार्म रहना चीज मातलब थोड़ा सा सुसुम टाइप रहना चाहिए ठंडा नहीं होना चाहिए शुम टाइप इंवार्मेंट यह काफी अच्छे से काम करता है दूसरा इससे जो गास निकलता उससे एच्टू एस जो है उसको निकालना जबते चला जाएगा तो आपका स्क्रबर लगाना पड़ता है इसमें और स्क्रबर से हम लोग वही एच्टू एस को निकालते हैं तो एक सीधा सीधर डाइग्राम जो आपने स्कूल के बुक में भी देखे होंगे जदा कुछ सोचना नहीं होता है आप यहां पे गोबर है यह कचरा है जो भी इंसानी तक्टी से भी किया जा सकता है उसको आप डालेंगे एक डाइजिस्टर में डाइजिस्टर में बस ध्यान रखी कि यह सील होना चाहिए हर हालत में इसका सील रहना ज़रूरी है अगर ऑक्षिजन लिक किया तो अब काम खाता है क्योंकि आपको स निकल जाएके जो रहुती से अपने साउप एम से खेती कर सकते हैं तो यह सब अ करने का सीधा तरिका इसन कोई एलप्रिशिटी नहीं जा इसको फैंसी चीज नहीं चीज़ हालो करते है funds in subscribe कि इसके इसना मिंभान भू पर निकल लगे-टो तो पोसिशिश किए जया जाता ह थंड़े जगाहा पे इसमें घेटर लगाय जाता है ताकि डाइजस्टर जो है ठंड़ा नहों ज़ाए कर दो थने चाम करता तो इसने खुछ नुकसान भी है, तो अशा नहीं है कर दो जुका है तो भी वहां से भी सण ने लगता कि सद जाता है तो मीथेन निहालता है इसको bund अप करती हैं जुञा निकालता है कodus के तो आप क्लोख की जिया फिरिक जी है वहां says और क्ल लुदक के तेसरा पे ब meinem कहलेते हैं 10 तो बहुत सारे सोर्स को जोड़ने के बाद आपको पूरा मीथेन का कलेक्शन निलेगा तो यह इसका सबसे बड़ा जंजट है कि एक बड़ा प्लांट नहीं बना जा सकता है मतलब आपको हर जिगां पे अलंग लग बनाना पड़ेगा जैसे माल यह कोई एक गाउं में आपको मिला कि खूब सारे गाउं मतलब यह हैं गौशाला खूब साला है तो आप यह कर सकते के ठीक है यह सारे लोगों को बोलिए अपना छोट पुटिया चोट पुटिया मत बना मेंटेन कर रहे हैं तापमान पूरी तरह से स्क्रबर बहुत अच्छा से लगा हैं तब आपको ज्यादा उर्जम मिलेगा राम से आप काम कर सकते हैं तो स्क्रबर भी जो लगता है इसमें यह थोड़ा महेंगा चीज है कोई ऐसा चीज नहीं जो आंक मूं करके आप खरीद अच्छी इमारत है उसमें खुब सो मां यह 500 परिवार रह रहे हैं आप इसका क्लेट हीजिए कितना गैस निकले गैस तो बहुत निगए लेकिन उससे माली चलाना चाते माली आप सोचने कि ठीक हम क्लेक्ट करेंगे और एक दिन का मतलब जब कुरा हो जाए जब गैस पुल तो हां यह काफी बड़ी बात है मतलब जो भी लोग बड़े-बड़े घर्स को समालते हैं जहां पर खूब सारे लोग रहते हैं को पता है बिल बहुत आता है कई सो हजार मतलब कई हजार रुपय तो ऐसी फ्रीफंड का लगता है तो वैसे हालात में आप यह बूली है कि त खतम हो जा रहा है प्लस उससे जो कच्रा निकल रहा है वो भी आप बेच सकते हैं मार्केट में फर्टिलाइजर के दर तो समझे प्रॉफिट प्रॉफिट उसके उपर प्रॉफिट और मीथेन के बारे में एक बात आपको समझना पड़ेगा कि CH4 अगर पर्यावरण में ल उसको जलाना जरूरी है हुसरा प्यावरण के सेफ्टी के लिये वो जरूरी बेच में जल लाडीय जाया तो वह करना ज़रूरी है आपको यह बात pen walk theoking Dr. दूसरा यह जो उससे जो मन्यूर निकलता है उसको आंख मुंद करके आप कहीं पेमीन ने डाल सकते हैं जो लोग आप लोग में से बागवानी करते हैं उनको पता होगे कि गलत फर्टिलाइजर अगर आप गलत चीज में टालती है वह सीधे जल जाएगा या मर जाएगा मतलब जमीन में एक लेवल होती है जैसे हम लोग कहते है पी एच लेवल ऐसे डिटी कितना है या बेसिक कितना वह भी बैनेंस होना चाहिए और मतलब जो फसल आप उगार उसके आप से बैनेस करना तो फर्टिलाइजर बस लेके डाल नहीं देना है अखूंत करके अपो थोड बड़ा बड़ा बायोगास बना है तो यह को चुनवाज हो रहा है चोटा सा अभी सिफ कुछी देर जलेगा तो खाना बना सकते हैं लेकिन ऐसा मत उमीद कीजिए कि आप बायोडेजिटर ली आपको कभी लपीजी नहीं खरेजना पड़ेगा वैसा नहीं होगा हाँ वैसा मतलब मेगा मेगावाट लगाजातें बैक अप के लिए तो जिन्रेटर आरेड़ी है एचने सारे लोग का कचरा एक ही जगा प्यार जो कि आराम से आप अलग कर सकते हो अराम से उस पर मतलब डागा सकते हो तो यह करना काफी जरूरी है कि इंसान का भी कचरा बिसमें इस्त बाद बड़ा बेस हुआ वहां पर इस्तमाल करना यह काफी फायदेमंग सावित होगा दूसरा बैंगलोर में हाल फलाल में काफी तरक्की आ गई है जिसमें मैं यह मैं काफी देखने लिगा हूं कि काफी सारे रेस्टोरांट अपने कच्रों को जमा करें एक बंदे को दे दे इसा होता है कि मतलब कि प्रहां पूरे हफ्टे का खाने का ऊता है अभावा को पांस ने TRAK म५चा मिल जाता है आपको प्राव काशा हुआ जाता है. tradicional का अभी में पांसमालाइस हो निकाला आया वहा बांस नि उसका है आउनी निया किये उसका प्रेधा है, यह यह न gather नीं क इस प्लांट यह काफी अच्छे एडिया है यह बहुत महिंगा भी नहीं दस से बारा हजार तक में आ जाता है और आप खुद भी बना सकते हैं अगर आपका कोई सिंटेक्स कंकी का आपके माले कोई आने जाना मतलब सीधा होथा पता है सिंटेक्स का बूरा प्लांट आप मिल मतलब एक साल का पूरा जोड़ेंगे तो अराम से एक महीने का गयस का खर्चा बच जाएगा और किसी सिभी कुछे जो रेश्टराउन चलाता है गयस के इतना इस पूर्च से खतम होता तो अगर बोलिए एक महीने का खर्चा नहीं होने वाला तो लोग बले भाई मैं है यह सब तो हम लोग का इसमें लेकिन भविश में एक नहीं तकनीक आने ओले जिसको हते है फ्यूल सेल आप लोग ने काफी लोगों को पता हुआ फ्यूल सेल जो है वह हाइड्रोजन पर चलता है फ्यूल प्रॉब्लम ही है कि देंस होती नहीं और हाइड्रोकर्बन जो कि पेट्रोर हुआ डीजल हुआ एलपीजी हुआ लेंजी हुआ आपका मीथेन हुआ हाइड्रोकर्बन पर फ्यूल सेल जनरली सेक्सफफुल नहीं रहा है लेकिन यह कंपनी उसको सिस्टम को क्रैक कर लिया इन्हों ने बनाया जिसको स्टील सेल कहते है लिंक दिया हुए दि जनरेटर के तरफ सिर्फ 20 वाट मेलेगा मतलब 20 परसेंट इफिशन यह 50 परसेंट इफिशन दितर जा सकता है मतलब माली जा प्लांट पहले बना लिए सस्ता सा जनरेटर कनवर्टर लेकर बना दिये सब चीज ठीक है एंड में आपको कुछ नहीं चाचा बस जनरेटर हटा और गर्मी के महौल में आप उसको यह कर सकते हैं उस हीटर से एक जिसको कहा जाता है एब्सोर्प्शन चिलर वो चला सकते हैं जिसे गर्मी के भरोसे आपको ठंडा मिलने लगेगा तो फ्यूसेल बायोगास को काफी अनाम से इस्तमाल करने लाइक बना सकता है इसे मतलब ब मुझे काफी मदद मिलेगी और अगर आपको अच्छा नहीं लगा कोई बात में आप डिसलाइक कीजिए मैं कहूंगा कि आप कॉमेंट लिखी अपने विचार हमारे सामें रखी और आप क्या देखना चाहेंगे अगले एपिसोड और साइंस थर्जडे में और मैं कहूंग अगर आप यहां तक देखी लिए तो सब्सक्राइब कर दीजिए कोई बई बात नहीं आप घंटी भी बजा सकते हैं अगर आप फ्री हैं तो आपने मेरा वीडियो देखा यह जानके मझे बहुत खुशी वही धन्यवार